स्टेडियम में भी लाखो लोगों की संख्या अभी से ही लोगों का जमावणा देखने को मिल रहा है इंडिया वस्स ऐस्टेडियम में अज ये मैच खेला जाएगा और दो हजाट तेष में भारत का सफर बहुत जादा खास रहा है एक बाट फिर से इस सफर को और भी ज़्यादा शानदार बनाने के लिए आज फाइनल फाइट है और फाइनल फाइट में हम तो बार-बार यही कहेंगे जीतेगा तो इंडिया ही लेकिन आपको भारत के सफर के बारे में भी बता देते हैं और अस्ट्रेलिया के साथ जब भारत की भिड़न्त हुई थी इससे पहले तो फिर भारत ने 6 विकेट से जीत हासिल की थी चन्नई में ये मैच खेला गया था भारत ने दिल्ले में आफगानिस्तान के 6 मैच खेला 8 विकेट से जीत हासिल की थी एहुआँदाबाद में एक बार मैच हुआ पाकिस्तान से भारत ने जब मैच खेला तो 7 विकेट से टीम इंडिया जीती थी और बंगलादेश से भारत ने जब मैच खेला पूरे में भारत साथ विकेट से जीट चुकी थी नियूजलैंड की अगर बात करें तो आपको याद होगा धर्मशाला में ये मैच हुआ था और भारत चार विकेट से जीट हासिल की थी लखनाओ की अगर हम बात करें तो लखनाओ से भी जब मैच हुआ तो यहाँ पर पूरे में कई रणों से भारत के जीट हासिल की थी श्री लंका, साथ अफरिका, नीदर लैंड, नियूजलैंड अलग-अलग जगों पर ये मैच हुए और अच्छी खासी जीट टेम इंडिया की देखने को मिरे इस वर्क अप में भारत के टॉप प्लेयर्स के नाम अगर हम कहें तो वैसे तो हर कोई मैनत कर रहा है लेकिन विरात कौली से ज़ादा उमीद है और स्टार बले बास के साथ-साथ हम कहें अगर तो आल राउंडर भी कई ऐसे खिलारी है जिन से उमीद भारत को बहुत ज़ादा है लेकिन बॉलर की अगर हम बात करे मौहमद शमी से बहुत ज़ादा उमीदें है इस बार हाला कि देखना होगा कि मौहमद शमी का जलवाद जो हमने सेमी फाइनल में देखा वो फाइनल में भी बरकरार रहेगा तो यह सफार एक बार फिर से आपको दिखा देते हैं 8 October भारत vs ऐस्ट्रेलिया और भारत ने 5 विकट से जीथ हासिल की थी 11 October को भारत विकट से जीथ हासिल की थी 11 October को इसके अलावा 14 October भारत vs पाकिस्तान का मैच हुआ था और पाकिस्तान घुट्डों पर आ गया था भारत के सामने नतमस तक 19 अक्टूबर की बात करें तो भारत वसिस बांगलदेश का मैच और भारत ने साथ विकेट से जीत हासिल की थी भारत की इश्रांदार जीती 22 अक्टूबर न्यूजलेंड वो जबरदस मैच जब सबकी धड़का ने रुख गई थी भारत ने जीत हासिल की चार विकेट से 19 अक्टूबर को भारत वसिस इंगलाइन मैच था और भारत ने 100 रनों से जीत हासिल की इसके अलावा दो नवंबर की अगर बात करें भारत वसि रहे हैं जीते गा तो इंडिया ही जिस तरीके से हम इससे पहले भी चर्चा कर रहे थे मैने ये ही कहा कि कई ऐसे बड़े प्ले प्लेड़ी जिनसे बहुत उमीद है इस बार final मुकाबले में final fight में मुहमत शमी के बारे में आप क्या कहेंगे देखा जाए तो इनकी जो प्रभाव रासी है भारत की प्रभाव रासी इनकी रासी से मेल करती है और इनकी रासी के जो स्वामी है वो सनी है और सनी अभी मैं आपसे बाचीत करके बता चुका हूँ कि सनी इस समय पर बहुत बलमान है ये अकण्ड भारत के सर्वोच न्याया धीजिस माने जाते हैं और ग्रहों में न्याया धीपती न्याय के देवता हैं और अगर देखा जाये तो इनकी बलमान इस्तिती Stephanie को पूरी तरह से ग्रहों का फोकस दे रही है और ग्रहों की उर्जा प्रदान कर रही है तीन विश्युकप का सही मूल्यांकन और सत्य भविश्वानी आपके ही चेनल के माध्यम से की गई थी देखा जाए तो संस्थान द्वारा अगर देखा जाए तो बिगत तीस सालों से सिर्फ क्रिकिट के लिए ही अनसंधान चलाया है अभी तक कि कोई भी भविष्टवानी हमारे जोतिस मठ संस्थान हमारे गुरुजी के द्वारा की गई भविष्टवानी कहीं पर भी असत्त नहीं हुई है तो ये मैं आपको ग्रहों की इस्थिती जहां तक मुझे भरोशा है मैं चुकि बेद जोतिस जानता हूँ तो बेद जोतिस पर मुझे भरोशा है तो बेद की इस्थिती ये निश्चित तोर पर बता रही है कि भारती टीम के सितारे बहुत ही अच्छे इस्थिती में हैं उनकी जो ग्रहों की डिगरियां है जो उनकी ग्रहों की जो चाल है और जो बरतमान समय पर जो ग्रहाण की इस्थितियां दूर हुई है गुरु चंडाली योग समावत हुआ है और अभी 17 और 18 तारीक को सूर मंगल और चंद्रमा का जो ये राशी परिवर्तन हुआ है ये भा ग्रही योग बना हुआ है तीन ग्रह एक ही राशी अर्थात देखा जाए तो तीन ग्रह भारत की प्रभाव राशी को सपोर्ट कर रहे हैं खेल राशी को सपोर्ट कर रहे हैं ब्रिश्चिक राशी खेल की राशी है और ब्रिश्चिक राशी का स्वामी मंगल है और मंगल ग्रह है और खेल के ग्रह के साथ में शूर्य अर्थात ग्रहों का राजा और साथ में बुद्ध अर्थात आर्थिक श्चितियां भी मजबूत करने वाला होगा ये मैच तो ऐसे में अगर अहमदाबाद के अच्छांस रेखांस को देखा जाए वहां की भूमी को देखा रही हैं यह नहीं कह सकते हैं कि अन्य खिलाडियों को भी निश्चित तोर पर थोड़ा सा साउधान रहना है क्योंकि मैं यह दूबारा बोल रहा हूं कि छोड़ा होने जैसी इस्तितियां तो आप इससे पहले कह रहे थी कि मुझे ग्यान है जो थोड़ी बहुत चीजे हैं उनका लेकिन मैं यह नहीं मानती एक चीज आप से पूछना चाहती हूँ फिर टोकिय का अगर मैं गलत हूँ तो ऐसा कहा जाता है कि विवाह के बाद अगर किसी भी एक व्यक्ति का भाग यगर खराब है तो दूसरे क्याने से वो संभल जाता है यानि कि उसकी जो सकारात्मक उरजाएं हैं वो दूसरे की नकारात्मक उरजाओं को दबा देती हैं तो आज हम क्रिकेट के इस मैदान में ऐसी कई उरजाएं देखेंगे कई बड़े चेहरे देखेंगे प्रधान मंत्री आएंगे यहां अमिच शाजी आएंगे यहां पर अंबानी जी आएंगे नीता अंबानी आएंगी कई बड़े सल्मान खान शारुक कान कई बड़े सिंगर आएंगे तो क्या यह जो एक असर डालेंगी इस मैच पर आपको लगता है जो नकारात्मक उरजाएं जो उठेंगे उनको दबा दिया जाएगा बहुत ही गूर रहश्यात्मक प्रसन हैं अंसिका जी और थोड़ा सा बिशे से हटके लेकिन जुड़ा हुआ प्रसन है तो अगर देखा जाए तो दामपत्य जीवन में जब भी पत्यपत्नी एक होते हैं और उनका विवाय हो जाता है तो दोनों के सुख दुखों का जो ल अगर पती की कुंडली में अलपाई योग है लेकिन अगर पत्नी की कुंडली में अखंड शौभाग बती का योग है तो निश्चित तोर पर पती की आयू अलपाई योग समाथ हो जाएगा और अखंड शौभाग बती योग का प्रभाव पती पर पढ़ेगा और उसकी अ अगर रखा जाए तो अगर देखा जाए तो मानिये प्रधान मंत्री जी की जो रासी का स्वामी वो भी जो हतो मंगल है जो खेल की रासी का स्वामी है। आ रहे हैं और सनी और मंगल बरतमान समय पर दोनों सक्तिसाली हैं बलसाली हैं तो गुरू पहलमान तो निश्चित तोर पर चेला बलमान ठीक है मैं वापस से आपके पास आऊंगे अचारे जी आपसे चर्चा जारी रहेगी दोबारा से आपके पास आऊंगे मेरी सहियोगी ममता इस वक्त मेरे साथ जुड़ गई है राइपूर से ममता आप इस वक्त पर मौझूद है तमाम ऐसे क्रिकेट के फैन्स भी होंगे आपके आपके आसपास उनसे बात करेगा किस से उमीद है इस बार इस फाइनल फाइट में किस से ज़्यादा उमीद है कौन सा प्लेयर किसका फेवरिट है और यहां क्या इंतजाम किये गए है ममता से शायद संपर कूड गया है दो बारा से साथ दे की कोशिश करेंगे आचारी जी हमारे साथ लगतार जुड़े हुए है आचारी जी देखे सब की निगाहे कई करोड निगाहे आज टेलिविजन स्क्रीन पर रहेंगे आप भी मैं भी हम सब यही चाहेंगे कि एक एक जो है हम बिल्कुल भी मिसना करें हम यह चीज़ देखें लेकिन हमें चाहते हैं कि हमारे जीवन में जो सबसे जादा माइने रखते हैं वह ग्रह उनका संतुलित होना कितना महत्वपून होता है ग्रहों का संतुलन बहुत जरूरी होता है ग्रह राज्यम प्रयक्षामी ग्रह राज्यम हरेडचो जब ग्रह ही राज देते हैं और ग्रह ही राज का हरन कर लेते हैं जब ये ग्रह संतुलित नहीं होते हैं अक्री बक्री और मारगी इस्थितियों में जब संधी कालिक इस् गुरू का चंडाली दो समात्थ हो चुका हैं और राहु और शूर चल रहा था रह तो ऐसे में बहुत सारे जो ग्रहों के संति पर carbon के साथ मैं चल हैं तो यह संपर्क जुड़ गया है मंता मेरी आवाज आ रही है आपको बिल्कुल मंता राइपूर में क्या तैयारिया है अगर वहाँ पर कोई खिलाडी को युवा है मौजूद तो उनसे जरूर पूचेगा कि आज किस से उम्मीद है जोश कितना हाई है आज लोगों में मिल्कुल देखें एंडोरी स्टेडिया में इस वक्त हम मौजूद हैं और जोश का अंदाजा आप लगा सकती है कि मुख्यमंती पुपेज भगेल ने खुद ट्वीट किया तो और सबको इन्वाइट किया है यहाँ पर आप देखें कि किस तरह की तैयारी की गई है अपने रही है आम लोगों को भी इन्वाइट किया गया यह टेबल सजाए गया है और खास तोर पे मैनू बनाया तयार किया गया है और मैच के दौरान जो है वो लोग एंजॉय कर सेके इसके लिए तो यह पूरी तैयारिया शुरूई हम अब आपको कोशिच करते हैं कि किचन की त इसे जो है वो जो है यह होता है कि लोग स्टेडियम में आते हैं मैज देखते हैं यह बड़ी स्क्रीन यहाँ पर लगाई जाएगी और स्क्रीन के साथ ही अगर बात करें तो उस स्क्रीन में जो है जैसा थीटर में स्क्रीन होता है वैसे और यहां पर आप देखें कि पूर पूरे मैच के लिए हैं और दो तीन टाइब के पकोड़े हैं मिर्ची बजिया हो गया प्याज के पकड़ होगे आलू पकोड़े होगे चाई कॉपी होगी सेंड्विच होगे डोकला होगे ताभी सरी आइटिम रखी हुए है मैच के दरान से जाएगा कोड़ा या पर सब्दार की जारी है और यहां पर पूरा जोश है और पुरा भरोसा है कि इंडिया ही जीतेगा इसे एक बड़ा सा जो लड़ू है कई की रोका वो तयार कराया जा रहा है इसके बाद फिर से हम आपको इंडोर स्टेडियम लेकर चलते हैं और वहाँ पर आपको दिखाएंगे कि कहा पर एक बड़ा जो है जैसे थीटर में स्क्रीन होती है वैसी स्क्रीन जो है वो लगाई जाएगी तो हमने की जारी है कि किस तरीके से जादा से जादा जो है लोग इसको इंज्वाइब कर सके तो यहां पर यह बताया जा रहा है कि इस तरफ जो है वो जो तैयारी कर रहे हैं उन्हीं से जान लेते हैं कि कहां पर जो है वो स्क्रीन जो है वो कहां लगाई जाएगी उस तरफ आप द जो है इसको पर पचास अबारा का वह लगेगा यहां पर लेडी हाद ड्रोन केमरा यहाँ पर सपचल लगे गा और यह 36 गण का जो भारत दे़्ट में यह जो वर्ल्ड कप ओ 對 US प्रकारसा यहाँ पर ऑपtechnometer ऑपके पास आएंगत PK स्थारह की गई है यह दिखा रहे हैं आचारे जी हमारे सात्व जुर्गए हैं हाला कि भुपार से भी एक और आचारे जै दया है बड़ा तो आज यही होने वाला एक बारत अब तीसरी बार वर्ल्ड कप जीतने के लिए तैयार है और ग्रहय योग अब भारत के पक्ष में ही है जैसा अभी आपने देखा एशियाई जैमस में भी भारत ने श्रतक लगाया है तो पहली बार इस इस्तिती में पहुँचे हैं और निश्ची दूरूप से अभी हम जब समंगल की महारासा 2020 से प्रारम होई है 2017 तक यह खेलों में भारत का पर्चम लहराने वाली महाधाशा है और आज का विश्यज विशाकर नक्षातर का जो स्रबन नक्षातर में आज जो गेम होगा तो यह निश्ची दूरूप से भा प्रारम कई बार तो किस नंबर्स पर व्यक्ति आ रहा है उन सब के उपर इसमें डिपेंड करता है लेकिन चुकि खेल खेल होता है टीम बहुत नावसे इसको खेला जाता है तो किसी एक व्यक्ति की योगदान को बहुत अच्छा इसमें देखा नहीं जाता पर अब तो याने की वर्लक कप में एक तरफ जहां जबर्दस उत्सा है तो दूसरी तरफ हमें देख रहे हैं कि आखिर तमाम जो प्लेयर्ज आज वो भी बढ़ चड़ कर हिस्सा लेंगे आचारे विनोच जी आप भी हमारे साथ जुड़े हुए लगतार जरूर बताईएगा कि जो ब बात कही अंसिका जी कि हमको दूसरे पक्ष को भी कमजोर नहीं समझना चाहिए दूसरा पक्ष बहुत ऐसी स्थिति में हैं क्योंकि जो अगर जान कमीशन की बात करें हम जो कामसर इनके जो आश्टेलियाई कप्तान है तो इनकी जो कुंडली है तो उसकी अगर हम बात करते हैं तो इनकी मीनलगन की कुंडली में इनकी जो इस्थिती बन रही है तो इनकी जो रासी है वो ब्रश्चिक रासी बन रही है तो ब्रश्चिक रासी भी खेल की ही रासी के स्वामी मंगल की रासी है तो यह नहीं कह सकते हैं कि इनके ग्रह कमजोर हैं इनके भी ग्रह गाल की कुंडली को भी पठल पर रखें तो आइक ये कुंडली भारत की प्रभावराशी हैं हुब्सक्राइज नच्छत्र में मेच होना ये बिजी नच्छत्र है और सनी की रासी का ये नच्छत्र है और मकर रासी में चंद्रमा भ्रमनत रहेगा अब देखा जाए तो स्रवन नच्छत्र महा बिजी नच्छत्र है तो ये भारतिये प्रभाव रासी को सपोर्ट करने वाला नच्छत्र है तो यहाँ पर इसके प्लस पॉइंट बन जाते हैं तो कुंडली भारती के प्लस पॉइंट है वह भारत को निश्चित तोर पर खेल में सफलता दिलाने वाले हैं और अब ही जितनी भी सफलताइं खेल में मिली हैं ये भारत की प्रभावरासी का जो स्वामी है जहां तक अगर मंगल की चल रही है तो निश्चित तोर पर मंगल की दसा में सभी प्रकार के खेलों में महत्पूर्ण सफलता प्राप्त होती है और देखा जाए तो चंद्रमा की इस्थिति मिष्ठान पान सैनासन भोजनानी चंद्रो ददात धन कंचन भूमिलाभं अर्थात सोना का लाब दे सकता है भारत को गोल्ड मेडल अर्थात सर्वोज्च जो हमारा यह ट्रॉफी है वह जो हतो भारत को खेल में दिला सकता है चंद्रमा ऐसा जो हतो साथ ही भूमी की इस्थिति इनको भूमी का लाब होगा अगर यह बर्ड कप जीती है तो निश्चित तोर पर इस जो हतो इंडिया टीम या किर्कित के लिए या खेलों के लिए कोई बहुत बड़ी जो हतो निश्चित तोर पर नीती तियार की जा सकती है तो धन कंचन भूमी लाभम धन का भी बहुत बड़ा आगमन भारत में होने वाला है अर्थार यह जो त्रगही योग बना है देखा जाए ब्रेश्चिक रासी पर मतलब सुयम खेल की रासी पर सूर मंगल और बुद्ध का तीन ग्रह एक ही रासी पर है बुद्ध ब्यापार का देउता है यह मैंच के बाद बूम ला देगा ब्यापार में भारतिय ब्यापार एक सकती बढ़ जाएगी साथ ही अगर देखा जाए शूर्य यह घठों का राजा है यह भी भारतिय सपोर्ट में है तो शूर्य निश्चितोर पर राजा बनाता है चाहे खेलों का राजा बना दे और चाहे वह किसी बी चीज का राजा बना दे राजा रंग बनाने की सकती एक तीर वर्लकप पे मारेगी और कई निशाने हम देखेंगे और कई ज़्यादा फाइदे आने वाले समय में हमें इस वर्लकप के बाद बिल सकते हैं बहुत से फाइदे होंगे आचारे राजेश जी कोई उपाय आप बताना चाहेंगे क्रिकेट लवर् सुबह से ही प्रार्थना कर रहे हैं पूजा पाठ कर रहे हैं तस्वीर लेकर मंदिरों में पहुच गए हैं आस्था देखिए यही तो संगम है आस्था और खेल का निश्ची दुरुप से जो लोगों की सदवावनाय होती हैं वही काम आती है और लगतार हम अपने अपने तरह से हम प्रयास कर रहे हैं जिसे कई बार तो कुछ टोटके होते हैं मेरा खुत का ऐसा टोटका में मेज देखना सुरू करता हूं इंडिया आर जाती में मेज दे साथाणिया कुछ बोलना चाहेंगे साथब्धने सबसाद्धि हैं हमारा देस से प्रय रहे हम देश के लिए सदभाश्चा की प्रहरी रहें हूद्धी है क्योंकि वह अंधर की प्रार्तना होती है यह प्रक्रती से होते हुए बुरे प्रक्रती को आगमնडल को कहीहिं है न आप जिस तरह से भी भारत के लिए एक अच्छे जीतने की कामनाई कर सकते हैं उस रूप में आप इस कामनाओं को करें निश्चित रूप से प्रभू आपकी बात को चाहूंगे कोई मंत्र ऐसा बता दीजे विजाई मंत्र जो भारतिय लोग जो क्रिकेट लवर्स हैं वो क्य घर भी बैटकर वह जो चाहती धन है यह कोई वैसे तो चाहता है कि आज इंडिया जीते और आज इंडिया के जीतने में कोई शक नहीं है इससे पहले भी हमर्ठा क्रचा कर रहे थे आज सितारे इंडिया की सपोर्ट में तो हैं फिर भी जी जी अंजिका जी भाग्यबल के अधार पर तो जो भारतिय टीम है वो बहुत मजबूत है और भारतिय टीम के गरहबल को और ज्यादा मजबूत करने के लिए वो सूर्य भगवान क का जाप करें सूर्य भगवान को जल्दें और शुर्या थे नमा साथी जो शनी है देोता यह शनी न्याई के देोता है और भारती य्य हो प्रभाव रासी है उसके यह स्वामी है तो सनी महराज वेलद मजबूट स्थिती Shani और सूर्य दोनों के लिए ही मंत्र का वो जाप कर सकते हैं और साथी जैसे कि आप उपाई बता रहे क्या हमारे पार समय की कमी है बहुत शुक्रिया आज किसके सितारें गर्दिशों में होंगे और किसके सितारे चमगेंगे तो आपने सुन ही लिया लेकिन आगे आपको बत सफर है वो बहुत जादा खासरा है भारत की जीत के लिए अभिनेता अनुपम खैर ने जीत की कामना की है वो भी देखिए दोस्तों आज भारत ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप फाइनल है दिल धड़क रहे हैं दिलों में जोश है इसके लिए चंद लाइने पेश हैं कि जीत के लिए जनून चाहिंए जीत के लिए जनून चाहिये आत्म विश्वास रवों में खूब चाहिए यह आस्मां भी आएगा जमी पर बस इरादों में जीत की गूंच चाहिए बहरत की जीत पुरे विश्वें सनाई दे ही गे आज आज जब हम वर्ल्ड कप जीतेंगे, 100% जीतेंगे, जैहिन, जैभारत, जैभारती एक क्रिकेट टीम, तो आप अनुपम खैर को तो आप सुनी रहे थे और इसी तरह कई सोचल कामना है और अलग-अलग तरह के जो विशिज है वो सोचल मीडिया प्लाटफर्म पर देखने को मिल रहे हैं तो लगातार ये महा कवरेज जारी है, ये मेगा कवरेज फाइनल फाइट को लेकर जारी, छोड़े से ब्रेक के लिए हाँ पर रुकेंगे, आप बने रही है मारे साथ.